हरे कृष्णा जय भवानी ऐसा लग रहा है कि जैसे आज हम इसकौन मंदिर में नहीं बल्कि राइगड के किले में हैं काफी आर्चे से मैं चाहता था कि हम शिव जैन्ति मनाएं परन्तु आज योग इस प्रकार का लगा कि 19 फरवरी और वो भी हमारा रविवार का कारेक्रम तो मैंने का क्यों नहीं है आज हम महराश्टर में हैं नासिक में हैं और चाहतरबती शिवाजी महराज के जितने भी गड़ हैं आस पास के वहाँ पर हम सब निवासित हैं तो क्यों नहीं हम शिव जैन्ति हमारे इसकौन मंदिर में मनाएं जब मैं अध्यन कर रहा था काफी जो हमारे भारत के इतिहासकार हुए हैं हिस्टॉरियन्स हुए हैं उन्होंने जितने दस्तावेज दिये हैं चत्रपती शिवाजी महराज के विशय में वो इतने रोमांचक हैं और एक प्रकार से हमारे अंदर जिसको कहते हैं प्राउड फीलिंग एक गर्वित होने का एहसास जो दिलाते हैं मानो पढ़ते समय मुझे लग रहा था कि मैं किसी सदी में पैदा हुआ क्यों नहीं उस सदी में पैदा हुआ होता और साक्षात इनके दर्शन हुए होते नकेवल दर्शन हुए होते बलकि किसी ने किसी प्रकार से कम ज्यादा मात्रह में यदि कुछ योगदान हमारा भी ह हुआ होता तो जीवन सफल हो गया होता उस दृष्टिकोंड से तो कोई नहीं यदि हम सब उस आशा से च्छतरपती शिवाजी महराज की जैंति आज मनाएंगे तो हो सकता है कि उनकी कृपा से हम जो उन्होंने इस भारत वर्ष के लिए योगदान दिया है हम हमारी ओर से भी थोड़ा बहुत जिसको कहते हैं कि वो जो गिलहरी का प्रयास था उस प्रकार का प्रयास हम भी कुछ कर सके तो जैसे भगवान स्रीकृष्ण भगवत गीता के दशम अध्याय में कहें हैं जब अरजुन जानना चाहते थे कि भगवान का जो आश्वर्य है वो कहां कहां किस किस तरीके से किन किन रूपों में फैला हुआ है तो उसका विसलेशन करते हुए भगवान अरुजुन से कहते हैं कि मैं कहां से शुरू करूँ और कहां मैं अंत करूँ परन्त फिर भी क्योंकि अर्जुन की जिग्यासा और अर्जुन की याचना तो भगवान थोड़ा बहुत अपने विशाय में कहते हैं ताकि अर्जुन कुछ समझ सकें कि भगवान सर्वव्यापी कैसे हैं तो जैसे भगवान ने कहा कि ये समझ लो अर्जुन कि तुम जो इस प्रकृती को देखते हो तुम्हारे चारे ओर तो उस प्रकृती में यदि तुम सूर्य को देखो तो जोतियों में मैं सूर्य हूँ नक्षत्रों में मैं सशी अर्थात मैं चंद्र हूँ जलाशयों में मैं समंदर हूँ परवतों में मैं हिमाले हूँ और पांडवों में मैं धनन जय हूँ अर्जुन थोड़ा शर्मा गए होंगे ये सुनकर तो मैं क्यों सुना रहा हूँ आपको कि मान लो आज वही अध्याय भगवान कह रहे होते तो भगवान कहते और मराठाओं में मैं शिवाजी हूँ तो ऐसे शूरवीर ऐसे दानवीर ऐसे युद्धवीर ऐसे धर्मवीर ऐसी ऐसी उपाद्धियां इनको दी गई है ऐसे ऐसे दानवीर थी उसकी भी हम चर्चा करेंगे तो कोई दानवीर हो सकता है परन्तु उसके साथ साथ शूरवीर होना ये एक rare combination है तो वो दानवीर भी थे जैसे की बताया गया है कि औरंग जेब उनकी विचर्चा बहुत होने वाली है तो औरंग जेब वो अपने सैनिकों को समय पर तनख्वा भी नहीं देता था वो इतना जिसको कहते हैं कि नीच गलीच का जुलमी था बहुत से adjectives भी यूज होंगे परंतु छतरपती शिवाजी महराज वो इतने बड़े छतरपती हुए परंतु वो अपने हर एक सैनिक को समय पर पहली तारीक पर उनकी तनखाद दिया करते थे तो दानवीर उसके साथ साथ शूरवीर शूरवीर के साथ साथ युद्ध वीर शूरवीर का अर्थ होता है जिसके अंदर शौर्य है हाँ करेज है परंतु फिर युद्ध कौशल भी होना चाहिए सिर्फ शौर्य होने से क्या होगा तो फिर शूरवीर युद्ध वीर और उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण धर्मवीर तो ये जो कॉम्बिनेशन हम देखते हैं शिवराय के अंदर वो इतना अद्भुत है और वो क्यों अद्भुत क्योंकि वो हाली में हम कह सकते हैं जैसे शिल प्रभुपाद कहा करते थे चैतने महाप्रूव के विशय में जस्ट रिसेंटली तो हाली में चैतरपती शिवाजी महराज और उनके जो वन्शज हैं या जो उनसे संबंदित स्थान हैं वो सब जाकर हम देख सकते हैं वो सारे जो इतिहास के पन्ने में लिखे गए हैं इनके विशय में उन सबको हम परक सकते हैं तो ये इतने निकट हमारे ये एक ऐसे योधा हुए ऐसे एक शोर्यवान योधा हुए कि जिनको हम जिनके विशय में जितना कहें उतना कम होगा परंदु शुरूद तो हर समय जो इनकी निरमाता हम कहेंगे देखे ये शब्द मैं जब टाइप कर रहा था तो निर्माता में माता शब्द भी आता है और निर्माता का अनुवाद किस प्रकार से हुआ है एक अनुवाद निर्माता का है प्रड्यूसर ये तो हमने बहुत सुना है निर्माता दिख दर्शक तो हां जीजा माताँ वो उनकी प्रड्यूसर और निर्माता का एक और अर्थ है मेकर केवल प्रड्यूसर नहीं, तो प्रड्यूसर तो बहुत है अर्थाथ बच्चे प्रड्यूस करना तो बहुत लोग करते हैं और दुर्भाग गे रूप से ये पता नहीं ये एक मुहावरा है कि सब चाहते हैं कि शिवाजी पैदा हो परंतु पडोस में पैदा हो शेजारी तो शिवाजी पडोस में पैदा हो हमारे घर पर पैदा नहों परंतु जिजा माता उन्हों ने जो बच्छपन से इनको जिनको कहेंगे इनकी ग्रूमिंग जो करी और ये सब हम जानते हैं कि रामायन महाभारत और रामायन महाभारत को एक तो इन्हों ने सुनाया अब हाँ बहुत सी माताएं हैं जो धार्मिक हैं हिंदु परिवारों में पैदा हुई हैं जिनोंने अपने बच्चों को बच्पन में रामायन महाभारत सुनाई होगी। परन्तु रामायन महाभारत को किस दृष्टिकोंड से सुना वो श्रय भी जाता है शिवराय उनको। उस अवस्था में छोटी सी आयू में उन्होंने अब कहीं पर ये मेंशन नहीं है कि उन्होंने फिर कोई कोर्स लिया था कि भई छतरपति बनने का कोर्स लिया था कहीं जाकर या धर्मवीर होने का कोई कोर्स लिया था एक धार्मिक योध्धा होने का कोई कोर्स कहीं लिया था ऐसा कुछ भी नहीं है परन्तु जो कुछ उन्होंने बच्पन में अपनी माता के श्रीमुक से सुना और वो सब कुछ सुनकर उन्होंने जिसको कहेंगे कि उसका इक्वेशन जो अपने स्वयम के लिए बनाया और हम सब जानते हैं कि उनके पिता वो अधिकांश समय उनके साथ नहीं थे और कहां थे वो आदिल शाही की हुकूमत के अंडर वो पोस्टेड थे कहीं बैंगलोर के सब तरफ शाहजी राजे तो यहाँ पर शिवराय और उनकी माता और वो जिसको हम कहेंगे कि सही माइने में गरबादान संसकार जो यह दि किसी को मिला तो वो शिवराय इनको मिला तो इनके कुछ आदर्श जो इन्होंने बच्पन से सीखे हमारे गरंथों के द्वारा तो उन्होंने सरस्वती देवी से क्या सीखा स्पष्टता जिसको कहेंगे क्लैरिटी तो जब ज्ञान और सही ज्ञान का प्रवाह होता है तो हमारे अंदर स्पष्टता आती है क्लैरिटी लक्ष्मी देवी लक्ष्मी देवी से उन्होंने ये सीखा स्वराज जो कि ये एक शब्द छतरपती शिवाजी महराज के साथ जुड़ा हुआ है और केवल स्वराज नहीं हिंदवी स्वराज तो ये स्वराज का अनुवाद उन्होंने एक और तरीके से कैसे दिया कि हमारे अंदर हमारे रिदय का जो राज्य है उसे प्राप्त करना उसे भी उन्होंने स्वराज कहा तो लक्षमी देवी से उन्होंने ये सीखा कि हमारे रिदय की जो संपत्ती है लक्षमी देवी वो अधिष्टात्रा देवी किसकी है धन धान्य संपत्ती समरिध्धी त्यादी के तो हमारे अंदर के राज्य की जो संपत्ती है वो है क्या शुद्धता, purity और वो उन्होंने अपने जीवन में उसका इसको कहेंगे कि अंत तक उसका पालं किया और फिर दुर्गा देवी से शक्ति इसके साथ साथ भगवान श्री राम से उन्होंने सीखा कि चरित्रवान कैसे होना चाहिए पांडवों से उन्होंने सीखा कि शवर्यवान किस प्रकार से होना चाहिए और भगवान श्री कृष्ण से उन्होंने सीखा कि सामर्थ्यवान कैसे होना चाहिए तो हाँ व्यक्तिकत रूप से उन्होंने भगवान श्री राम का जो चरित्र है उसका पालन किया उसका अनुगमन किया और पांडवों से सीख लेते हुए कि शवर्य वो किसे कहते हैं और फिर समय पर अपने आपको सामर्थेवान कैसे बनाना जैसे भगवान सृरी क्रिष्ण खास्तोर पर महा भारत के युद्ध में भगवान सृक्रिष्ण ने पण्डवों को समर्थेवान कैसे बनाया उनकी नितियों के दौरा उनके strategies के द्वारा जिसको कहेंगे रणनीतिया तो यदि भगवान स्री कृष्ण वो एक आदर्ष बने किस प्रकार के आदर्ष सर्वोच रणनीतिग्य उस रूप में तो वो उन्होंने जब वो श्रवन कर रहे थे तो ये सब आत्मसात कर रहे थे अपने अंदर और फिर इनके आधार पर जैसे जैसे वो बड़े हुए और उन्होंने क्या कुछ नहीं अब्जर्व किया शुरुवात में इतने अब्जर्वन्ट थे वो तो मैं एक इतिहासकार की पुस्तक पढ़ रहा था इनका नाम है नरहर कुरुंदकर तो इन्होंने शिवराय के चरित्र का बखान करते हुए कहा है जान गए होंगे कि कौन है दूसरा सक्ष औरंग जेब तो इन्होंने कहा नरहर कुरुंदकर इन्होंने कहा कि यदि शिवराय के विशय में आपको जानना है उनकी महिमा के विशय में यदि आपको जानना है तो आपको पहले औरंग जेब के विशय में जानना होगा औरंग जेब की जो कुरूरता बरबरता थी और उसके साथ साथ औरंग जेब वो कितना सक्षम था कितना प्रभावशाली था कितना शक्तिशाली था वो जब जानोगे तब शिवराय की महिमा और उठकर दिखेगी जैसे कि यदि नर्सिम भगवान की महिमा जाननी है तो पहले चैप्टर्स में हिरन्य कशिपू के विशे में बता है न वो तो लास्ट में आते हैं नर्सिम भगवान पहले हिरन्य कशिपू का आतंग और हिरन्य कशिपू का प्रभाव ये सब कुछ बताया गया है यदि प्रभुश्री राम की महिमा जाननी है तो रावन की बरबरता रावन की कुरूरता ये तो जानना अवश्चक है मैं इसके विशह में जब डिसकस कर रहा था तो एक वेक्ति ने कहा यदि Mr. India की महिमा जाननी है तो मुगैंबो को जानना होगा मैंने का ये भी सही है हम उस लेवल से आगे जाई नहीं पार कई लोग जग गया हुई तो ये जो औरंग जेब जो की बादशा बना पूरे मुगल सल्तनत का तो उस समय यदि हम शुरुआत करें अकबर से तो ये मुगल सल्तनत ये भारत के उपर ये जो काबिज हुए कि जो शुरुआत हुई और ये इस हद तक ये लोग फैलने लगे उत्तर भारत से जो इन्होंने शुरुआत करी दिल्ली से आपको जानकर अचंबा आश्यर शकित आप लोग हो जाएंगे कि उस समय बाईस प्रांत इन्होंने अपने कबजे में ले लिये थे और आपको ये नंबर ज्यादा नहीं लग रहा होगा परन्तु यदि आगे के फिगर्स आप जानोगे उस समय तो इनका सिस्टम क्या था एक है बाद्शा और बाद्शा के अंडर होते थे मनसबदार तो उत्तर भारत में उनको मनसबदार कहते थे और फिर नीचे दखन में आप आओ ये जो ही शाही शुरुआत हुई जैसे निजाम शाही आदिल शाही कुतुब शाही तो यहाँ पर इनको जागिरदार बोलते थे तो ये क्या था दूसरे तरीके में कहें तो ये बादशा जो है वो बस एशुराम की जिएगा और ये मनसबदार जो है ये मतलब आर्मी को आउटसूर्स कर दिया है तो ये टैक्स इकटा करेंगे किन से किसानों से उस समय तो सब कुछ खेती उसी के उपर तो किसानों से इत्यादी यहां रोड टैक्स वगरा वो सब इकटा करकर ये आर्मी को चलाएंगे किस के लिए बादशा के लिए तो इनको ये मनसबदार इनको अलग-अलग प्रांत दिये हुए थे और ऐसे कितने मनसबदार थे उस समय अकबर के अंडर आठ हजार आठ हजार मनसबदार और इनकी कैवलरी में दो लाख से ज्यादा सैन्यबल था और धनराशी कितनी थी उसका भी कैलकुलेशन किया हुआ है उनके खजाने में 93,000 किलो गोल्ड वर्थ ये खजाना था जिसको यदि कनवर्ट किया जाए तो 3.5 मिल्यों डॉलर्स आज के कनवर्जन रेट पे सोचिए उस जमाने में हम कौन सी सदी की बात करने हैं हम 14 वी सदी, 15 वी सदी इसकी बात करने हैं तो 3.5 मिल्यों डॉलर्स उसको अगर रूपीज में कनवर्ट करें कितना होगा मेरे घ्यालजे कुछ 30 करोड तक होगा मेरे घ्यालजे 25-30 करोड के आस पास कुछ होगा तो ये मुगल सल्तनत की शुरुवात हमारे इस भारत वर्ष के उपए और फिर यदि यहां पर आप देखें तो एक अकेले मराठा चत्रपती शिवाजी ने जो रंग बदला यहां पर आप देखिए कि एक तरफ जिसको कहेंगे कि सब कुछ हरा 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 चांसितारा चांसितारा तो यह शिवराय इनका एक विजन था कि मुझे हिंदवी स्वराज चाहिए सिर्फ स्वराज नहीं मुझे हिंदवी स्वराज चाहिए और हिंदवी स्वराज का अर्थ है यह भगवा करण स्पष्ट शब्दों में भगवा करण तो कई लोग शिवाजी महाराज को कहते हैं ने ने वो सेकुलर थे ये सब धारणाओं को हम बाहर रखें फेक कर आएं जहां से कभी वापस हुआ आ नहीं सके कि पूरा क्लियर उनका मोटिव था कि ये हिंदू राष्ट्र होना चाहिए तो अब हम यदि शुरुआत करें कि ये जो दो थे एक तरफ उत्तर भारत में ये मुगल और फिर आप नीचे आईए औरंगबाद से जो शुरू होती है फिर ये शाही इनकी सल्तनत तो इसमें आप लोगों ने सुना होगा हमारे हिस्ट्री बुक्स में हमको सब ये बताया गया था कि निजाम शाही आदिल शाही और कुतुब शाही तो निजाम शाही ये कहां पर महराश्ट्रा इस एरिया में आदिल शाही करनाटक बिजापूर उस एरिया में और फिर कुतुब शाही ये हाइदरबाद, आंदरप्रदेश, उस एरिया में तो अब प्रश्न ये है कि ये दोनों में अंतर क्यों था कि उत्तर बारत में ये मुगल सल्तनत और यहाँ पर आप नीचे आईए दखन में तो ये सब विभिन प्रकार की ये शाही तो दोनों में सबसे बड़ा अंतर ये था कि जो मुगल सल्तनत थे, वो थे सुन्नी सुन्नी मुसलिम और ये बाकी जो तीन थे, ये थे शिया अब हम सुनते हैं, सुन्नी और शिया बनती नहीं है इनमे तो इस कारण से भी इनमें बनती नहीं थी और दूसरा ये इक आरण था कि जो मुगल थे उनको अपना इलाके बढ़ाने हैं तो उसके लिए मनसबदार बढ़ाने होंगे 8000 से वो संतुष्ट नहीं थे उनको और बढ़ाने थे तो यदि और मनसबदार बढ़ाने हैं तो उनको आपको प्रांत देने हैं उनको जमीन देनी हैं तो फिर काबिज करते जाओ काबिज करते जाओ काबिज करते जाओ तो यह tension इन दोनों में चल रहा था मुगल में और इसके अंदर तो हुआ क्या कि यह जो जैसे हमने कहा कि उपर मनसबदार थे उतर भारत में और यहाँ पर यह जागिरदार थे तो यह जागिरदार जो थे यह थोड़े relaxed थे यह इतने कटर नहीं थे तो इन्होंने सांट गांट कर ली हिंदूओं के साथ भी और क्योंकि कटरपंती ज्यादा नहीं थी इनके अंदर तो इसलिए कई थे जो बस जिसको कहेंगे कि आलस से का जीवन ऐसे भी वरनन आता है कि इनके एक सुबेदार वो युद्द के दौरान युद्द चल रहा है यह आदिल शाही का एक सुबेदार वो रात को चार सो औरतों के साथ भाग गया दांसिंग गल्स के साथ भाग गया और इनके आलस का मजमा ऐसा था कि यह ऐसे जब च्छावनी में टेंट में रहते थे तो यदि एक जगह से दूसरे जगह इनके कैवलकेड को जाना है इनकी पूरी सेना को यदि जाना है तो इनके जो जागिरदार सुबेदार होंगे वो कैसे जाएंगे वो रात को सोय रहेंगे अपने खाट पर और पूरी उनकी खाट चार लोग उठाएंगे यह सोया है तो सोचिए एक तरफ ऐसे आलसी टट्टू और दूसरी तरफ चतरपती शिवाजी महराज जिनको ट्रेन कर रहे थे मराठाओं को उनको हर एक परकार से जैसे हमने सुना गनिमी कावा और गुरिला वारफेर यह सारे चीजों से तो वो एक अलगी लेवल की ट्रेनिंग उनको दे रहे थे तो यह सारी चीजें जो हो रही थी धीरे धीरे इन सब को शिवराए वो अबजर्व कर रहे थे कि यह ठीक नहीं है तो हमने जो बच्पन में यह जो बहुत ही शेडी व्यक्ति है शेडी व्यक्ति और क्या बताया गया हमारी इतिहास के किताबों में अकबर्दी ग्रेट परन्तु यह अकबर्द ग्रेट फ्रॉड था यह क्या किया करता था इसके जो सबॉर्डिनेट है इनकी भाशा में उसको कहते हैं माले गनीमत माले गनीमत अर्थात इसके जो सबॉर्णेट है उनको मार के उनकी पत्निया अपने कब्जे में कर लेता था उसको कहते क्या है माले गनीमत कि ये सब अल्ला का फर्मान है ये माले गनीमत है हमारे लिए अभी कली मैं एक हमारे डिवोटी से बात कर रहा था लंडन में रहते हैं ये तो उनकी पतनी वो अपने बेटे को उसके स्कूल फ्रेंड के घर पर छोड़ने गई कुछ उनका ये होता है वहाँ पर sleepover, get together type तो ये जो उनके बेटे के जो friend है वो Muslim है तो ये गई वहाँ पर अपने बेटे को उस Muslim family में वहाँ पर drop करने के लिए तो एक 21 साल का लड़का बहार आया तो वो अपने पिता को बुलाता है पिता है 60 साल का और कहता है कि is this one of your wives वो जो माता जी गई थी अपने बेटे को drop करने के लिए ये लंडन में लंडन में आप समझ रहे हैं कि बेटे को पता नहीं कि पिता के कितनी पत्निया हैं माले गनिमत तो ये था अकबर अगे का वर्ड हमने एड किया है जब तक हिस्ट्री बुक्स में हमको जो पढ़ा है खाली ग्रेट तक बताया था अकबर दी ग्रेट अकबर दी ग्रेट ये था अकबर अच्छा फिर हम मुवीज देखे सलीम अनारकली आप जानते हैं सलीम कौन था मुगले आजम में हमने क्या ऐसी मेगा मुवी बनाई मुगले आजम फिर अनारकली मुवी एक बनी सलीम अनारकली का इश्क परंतु ये सलीम जो की जिसका दूसरा नाम क्या आगे चलके जहांगीर जहांगीर और सलीम ये की है तो इसने अपने खुद के बेटे जिसका नाम था खुश्रो अपने खुद के बेटे को अंधा कर दिया जीते जी क्यों अंधा कर दिया? क्योंकि ये जो खुश्रो था ये अकबर का बहुत चहीदा था और सलीम और अकबर में बनती नहीं थी तो क्योंकि सलीम और अकबर में बनती नहीं थी और अकबर को ये खुश्रो बहुत पसंद था और ये बहुत काबिल था ये व्यक्ति और आगे चलकर इसको गद्धी मिलने वाली है इसलिए अंधा कर दिया अंधा करकर नमक का पानी डाल दिया ये हैं अनारकली और सलीम के असली कहानी मलब इनके उपर हम इश्क की गाने बनाएं ये तो उसी तरीके से हो गया यदि कोई बॉलिवूड हिटलर के उपर रोमेंटिक मूवी बना रहा है तो यहां से तो शुरुवात होती है इनकी वन्शावली की अब आते हैं जो मुख्य जिसको कहेंगे अंटगनिस्ट औरंगजे तो ये था सफेद दाड़ी पोश आतंकवादी क्या है सफेद दाड़ी पोश आतंकवादी तो अब इसकी शुरुवात कहां से हुई इसके पिता पर जाते हैं पहले कौन है शाह जहां इसके हुए ये चार बेटे दारशी को शाह शुजा औरंगजेब जो की तीसरे नंबर पर था और फिर मुराद बक्ष तो अब मैं क्यों इनके विशह में भी बता रहा हूं भाईयों के विशह में क्योंकि औरंगजेब इतना जुलमी था कि उसने अपने भाईयों का किस प्रकार से खात्मा किया और एक में उद्देश क्या था मुझे बादशा नहीं बना रहा मेरा बाप बाप को भी बंदी बनाया वो तो अलग कहानी है शाह जान को भी बंदी बना दिया लेकिन अपने भाईयों को अब इन में आप लोगों ने सुना होगा अकसर दाराशिको दाराशिको वो सबसे जेश्ट तो शाह जाहन ने तो पहले से अनाउंस कर दिया था कि नेक्स्ट बादशा तो दाराशिको बनने वाला है और दाराशिको ये बहुत ज्यादा प्रभावित था हिंदू सनातन धर्म से यहां तक कि इस दाराशिको ने एक पुस्तक लिखी थी उसका नाम था मजमा उल बहरेन ये मजमा उल बहरेन किस प्रकार की पुस्तक थी कि दो समंदर एक है सनातन और एक है इसलाम ये दो समंदर का समन्वय कैसे हो या कैसे हुआ है इसके उपर पुस्तक लिखी मजमा उल्बहरेन इतना है नहीं हमारे उपरिश्दों का अध्यन किया था इस दाराशिकों ने और उसके उपर इसने अपना भाशांतर लिखा था उसका नाम दिया था अल्लोप निशद अब सोचिए कि यदि उस कौम का कोई व्यक्ति ये सब कुछ कर रहा है और वो भी औरंग जेब के समय उसके सामने और औरंग जेब था जैसे हमने कहा अवल दर्जे का जिहादी आतंकवादी और कटर मुसल्मान तो अरंग जेब ने दारशिको को मुलहिद करार कर दिया ये मुलहिद क्या होता है जैसे काफिर बोलते न वो मतलब सरतन से जुदा तो वो करार नामा की ये दारशिको और ये दारशिको वो ने ऐसी ऐसी कविताइं लिखी हैं एक कविता का पद दाराशिकों ने लिखा है कि जैसे कि एक बारिश का पानी वर्षा की बूंद जब वो समंदर में सीप में प्रवेश करते हैं तो वो क्या मोती बन जाता तो वो कहते हैं कि मुझे वो वर्षा की बूंद नहीं बनना जो की मोती बन जाए मुझे वो समंदर बनना है जो इतने सारे मोतियों को बनाता है और वो वो समंदर की तुलना हमारे सनातन धर्म से कर रहे थे तो सोचिए इस दाराशिकों को यदी शाहजान बादशा बनाने जाने वाले हैं तो औरंग जेब वो उसका खून खौलेगा की नहीं तो औरंग जेब ने क्या किया औरंग जेब ने मुराद बक्ष को पकड़ा कौन सा वाला है छोटा बाई मुराद बक्ष को पकड़ा और कहा है देख ये जो सबसे बड़ा है तो मुलहिद बन गया ये तो काफिर बन गया ये किसी काम का नहीं इसको हम दोनों मिलके खतम करेंगे तो इनको जो प्रांत दिये गए थे अब देखिए शाह जान ने दाराशिकों को पंजाब और उत्तर भारत दिया था क्योंकि उपजाओ भूमी है शाह शुजा ये अवल दर्जे का विअभिचारी वेक्ती था वो मनाईजर था तो इसको बंगाल फेंग दिया था अचा उस समय ये मुगलों में ऐसा था जैसे शैश्तकान को भी बंगाल फेंग दिया था औरंग जेब ने तो ये बंगाल क्यों फेंग देते थे जैसे होता है आज कल गवर्मेंट में यदि कोई ठीक से काम नहीं करता ह तो गडचीरोली भेज देते हैं तो उस समय का गडचीरोली मतलब बंगाल तो शाह चुजा को बंगाल प्रोविंस दे दिया ये मुराद बख्ष को गुजरात ये वहाँ उसने खुद ही स्वगोशित वहाँ का बादशा बन गया था ये एमदाबाद का ये गुजरात में म मुराद बख्ष बैठा हुआ था और ये एक नंबर का प्यकर था कौन मुराद बख्ष तो देखे इन सब का बैयो डिटा दिया गया है कि दाराशिकों वो सबसे जिसको कहेंगे सद्गुणी हमारी दिर्ष्टिकोंड से सद्गुणी था ये शाह शुजा ये व्यभिचार औरंग जेब जो था उसको कौन सा प्रांथ दिया गया था ये कटर इसके अंदर कोई हमारे जो स्टैंडर्ड से कोई इस प्रकार की बुरी आदते नहीं थी इसको शाह जान ने वो काबुल के पास और वो हिली टेरेन और दक्खन और ये सब दिया था बहुत डिफिकल्ट एरियाज दिये थे जो कि एक और अपमान था इसके लिए तो इसे इस सब का बदला लेना था तो इसने किस प्रकार का शडेंत्र रचा कि मुराद बक्ष को बुला कर सबसे पहले उसको पट्टी पढ़ाई कि देख हम मुसल्मान है और ये जो है मुलहिद बन गया है कौन द बक्ष को लेकर जो फिर युद्ध छिडा उज्जेन के पास उस समय हुआ क्या था कि औरंगजेब वो कुतुब शाही के ऊपर कबजा कर रहा था सत्रह हजार वहां के सैनिकों को इसने माल डाला था और फिर वहां की कंप्लेंट गई थी शाहजान के पास तो शाहजान ने औरंगजेब को कहा था कि यह क्या खुराफात कर रहा थो और फिर शाहजान को यह भी लग रहा था कि यह इतना टैक्स कलेट कर रहा है यहां वहां से लेकिन मुझे नहीं दे रहा है तो यह कुछ तो गड़बड कर रहा है तो जब शाहजान वो बिमार हुआ उस समय फिर मुराद बक्ष और पूरी सेना औरंगजेब लेकर धावा बोल दिया और उस समय वो जेन के निकट शाहजान ने किसे भेजा जस्वंत सिंग राठोर ये लोग सब थे जो अपमानित कर रहे थे हमारे हिंदू सनातन धर्म को जो उनके गुर्गे बन गए थे जैसे मिर्जा राजे जैसिंग वो एक और तो यहाँ पर वो दाराशिकों को मारने के लिए सबसे पहले दाराशिकों को खतम करना है तो दाराशिकों वहाँ पर वो लड़नी पाए 10,000 से ज्यादा राजपूत वो मारे गए वहाँ पर उस युद में और वहाँ से वो भाग भाग कर दाराशिकों चले गए आगरा आगरा के किले में तो यहाँ पर औरंग जे वो अब धावा बोल दी आगरा कि वहाँ पर वहाँ से भाग कर दिल्ली दिल्ली से आगे वो बोलन पास आज का जो बलुचिस्तान है वहाँ पर ये दाराशिकों जाकर छिप गए तब फिर किसे भेजा गया? मिर्जा राजे जैसिंग को भेजा गया वहाँ से उनको पकड कर लाए दाराशिकों को और फिर शरिया कानून के तहत दाराशिकों को जो ये लोग कहते हैं सरतन से जुदाब और उसका अपराद क्या था? मुलिद बन गया है और उस दौरान औरंगजे ने बहुत से लेक्चर्स दिये इसलाम का गुणगान करते हुए कि इनको ये बाकी सारे जो सुबेदार थे उनको और उनको कनवर्ट कर लिया अपनी और अच्छा अब मुराद बक्ष का क्या किया? तो मुराद बक्ष को क्योंकि उसको पीने की बहुत आदत थी तो उसको पिला पिला कर गौलियर के जेल में बंद कर दिया और फिर उसके उपर गलत आरोप लगा दिये कि इसने एक दिवान को मारा है और उसको फांसी से चड़ा दिया मुराद बक्ष खतम दाराशी को खतम, मुराद बक्ष खतम अब बचा कौन? शाह शुजा तो यह शाह शुजा इसने फिर उरंग जेब के उपर आकरमन किया अब दाराशी को का बेटा वो शाह शुजा से मिल गया तो सुलिमान शीको को कैसे मारा उरंग जेब ने कि उसे भी गौलियर के जेल के अंदर अफीम पिला पिला के मार ला और वरणान आता है कि ये शाहशुजा ने इसमें आपको समझ में आएगा कि औरंगजे ये एक बहुत प्रगद योद्धा भी था तो एक युद्ध का वरणान आता है कि जहां पर शाहशुजा ने इस प्रकार की युक्ति की थी कि ये क्या करते थे बड़े-बड़े विकराल हातियों को अफीम पिला देते थे और उनके सून्ड पर चेन से लोहे के गोले और लोहे के गोलों के ऊपर कील और ऐसे मदमस्त हातियों को छोड़ देते थे शत्रू की सेना में तो ये किया था किसने शाहशुजा ने औरंगजेब की सेना और औरंगजेब को परास्त करने के लिए औरंगजेब वो स्वयम ऐसे हातियों के उपर कूद कर इन हातियों को कंट्रोल करकर उसने शाहशुजा को परास्त किया तो वो कोई साधारण योद्धा नहीं था औरंग जेब उसके अंदर युद्ध कोशल बहुत भरपूर मात्रा में था तो उससे समझ में आएगा कि ऐसे औरंग जेब की लंका लगाई हमारे चतरपती शिवाजी महाराज ने तो यह सारा परिपेक्ष आपको मैं क्यों बता रहा हूं क्योंकि बिना हिरन निकशिपू के नर्सिम भगवान का गुणगान नहीं हो सकता फिर बताया गया है कि यह शाशुजा भाग कर अपने परिवार के साथ अरकान जो बंगाल बंगला देश उस बॉर्डर एरिया में वहाँ पर नर्भक्षी जो जंगली जाती की थे वो मारकर खा गए शाशुजा भाग। तो ये इतिहास रहा इस परिवार का, ये देखें, ये इतिहास रहा इस परिवार का, तो एक लाइन में ये जो परिवार अकबर से लेकर ये शाहजान, जहांगीर और फिर औरंगजेब और इसके सारे भाई, तो ये क्या-क्या करते थे, कि दो चीज आपस में एक दूसरे के लिए करते थे या तो तक्त मिलेगा या कब्र बस ये दो डेस्टिनेशन है इसके बीच में कुछ नहीं एक दूसरे को मार काट करकर या तो तक्त काबिज कर लो यदि नहीं कर सकते तो तुमारे लिए कब्र खोद दी जाएगी तो इस दोरान शिवराय इनकी चुनोतियां क्या थी सबसे पहले तो इनके पिता उनकी अनपुस्त थी क्योंकि आदिल शाही के सल्तनत में थे तो इसलिए आदिल शाही ने उन्होंने इनको भेज़ दिया था वहां से जो कुछ वो कब्जा कर सकें तो वो नहीं थे फिर इसके बाद एक एंटी भोंसले लॉबी वो शुरू हो गई थी और वो क्या थी लॉबी अवजल खान जो था जो की आदिल शाह का बहुत ही विश्वासू गुरगा था तो ये अवजल खान ये बहुत इर्शा करता था शाहजी राजे से क्यों इर्शा करता था क्योंकि ये एक रसोये का पुत्र था ये अवजल खान ये कोई बहुत शाही परिवार से नहीं था ये रसोये परिवार से था तो इसलिए स्वयम इसके ही बाकी के मुसल्मान इसको बोलते है थे तो रसोये का बेटा है तो वो भी हर समय बात चुबती थी उसको और उसके साथ-साथ शाहजी राजे उनको एक के बाद एक एक के बाद एक ऐसे-ऐसे प्रोजेक्ट्स दिये जा रहे थे तो फिर ये एक एंटी भोसले और शत्रपती शिवा जी भी उनके पुत्र तो ये एंटी भोसले लॉबी चालू हो रही थी वहाँ पर फिर चिनोती थी कि शिवराय उन्होंने देखा कि जितने वहाँ पर हजारों एकड में जो भूमी है किसानों की वो सब बंजर पड़ी हुई है तो फिर पैसा कहां से आएगा और ये बंजर भूमी एक उन लोगों की उस समय की धारणा थी ये बताया गया था कि इन्हों ने इन भूमी के उपर जब जोतना शुरू किया तो गधों के साथ जोतना शुरू किया तो क्योंकि गधों के साथ ये भूमी जोती गई इसलिए ये भूमी कर्स्ट लैंड बन गया ये हजारों एकर्ड की भूमी तो समय जो उनके एक मेंटॉर थे दादा जी कोंड दे तो उन्होंने इन किसानों को कहा कि यदि आप सोने के हल से जोतोगे इनी बनजर भूमी को तो फिर ये उपजाओ बन जाएंगे तो उन्होंने वो किया और फिर ये भूमी धिरे धिरे जो बनजर हो चुकी थी ये धिरे धिरे भूमी उपजाओ होने लगी और फिर शिवाजी महराज ने इन किसानों को क्या कहा शिवाजी महाराजिन किसानों से कहते थे कि देखो साल भर आप खेती कीजिए परंतु जो चार महीने चातुर मास की जो चार महीने जहां पर आप खेती नहीं कर सकते उस समय मैं आपको युद्ध की ट्रेनिंग दूँगा आप युद्धा मन जाओ यहां से आर्मी शुरू करी सोचो कि पार्ट टाइम किसान पार्ट टाइम युद्धा और लड़ना किस से है ये मुगल सल्तनत और ये अदिल शाही इन से इन सब से लड़ना है तो ये एक चुनोती उनके पास थी तो धन एवं सैन्य शक्ति का अभाव था और फिर आदिल शाही हुकूमत एवं तथा कतित हिंदू ये बताया गया है कि वो जो जावली वैली थी वहां पर मोरेज रहते थे तो शिवाजी महाराज ने उन्हें पत्र लिखा था कि अरे आप मुझे जोईन करो हम सब इनके उपर आदिल शाही जो है इनके उपर हम कबजा कर लेंगे तो जो मोरे थे उन्होंने शिवाजी महाराज से कहा कि भई तुम कौन हो और तुम जानते भी हो किसके विशाय में तुम बोल रहे हो तो ये इन्होंने भी शिवाजी महराज का साथ नहीं दिया परंतु फिर भी इसके बावजूद शिवराय उनकी जो उपलब्धियां एक-एक करकर और वो भी कौन सी उमर में जब वो केवल 14-15 साल के थे वहां से उनकी उपलब्धियां प्रारम हुई तो सबसे पहला जो अटाक उन्होंने किया 1656 फेबररी में वो था जावली जावली वैली का और उसी दोरान औरंग जेब ने कुतब शाही के उपर अटाक किया था तो वो उन्होंने जीता और ये था जो सबसे पहली जीत ये पुरंदर किला उन्होंने काबिज किया जहां पर आदिल शाह उसने जब देखा कि भई ये शाहजी राजे का बेटा और ये इस प्रकार से उधम मचा रहा है तो उसने एक हजार सैनिक भेजे एक हजार सैनिक को परास्त करकर वो जीत गए कौन सा पुरंदर और फिर आदिल शाह ने जब शाहजी राजे को पूछा कि भई ये तुबारा बेटा क्या कर रहा है तो उन्होंने क्या जवाब दिया भई वो मेरे कंट्रोल में नहीं है तो ये सबसे पहली जीत और उसके पश्यात इस जीत के पश्यात शिवराय जो थे उनको उनका confidence प्राप्त हो गया कि हाँ ये जो मुगल है इनकी जो सल्तनत है इनकी जितने भी ये शाही हैं इनके उपर हम कबजा कर सकते हैं उसके पश्यात जो हमने कहा कि प्रताबगड ये उन्होंने हासिल किया फिर कौनाना या सिहंगड आगे चलकर जिसका नाम सिहंगड ये और इसके बाद फिर आदिल शाह के जो किले थे जैसे कि विशालगड और फिर पनहालगड तो ये सब एके करकर ये सारे गड़ शिवाजी महाराज धीरे दिरे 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 जीतते गए और जब इन्हों ने आदिल्शाह कि ये विशालगड पनालगड ये सब जीत लिए तब फिर सुर्ख्यों में वो आये और हम सब जानते हैं अफजल खान का जब वद इन्हों ने किया अफजल कान की जो हत्या हुई उसके पस्चा तो अंग्रेज भी शिवाजी महराज के विशह में चर्चा करने लगे पुरा भारत वो शिवाजी महराज के विशह में चर्चा करने लगा कि भाई ये कौन है अफजल खान को मार डाला और विशालगड पन्हालगड इनको काबिस कर लिया और फिर ये खबर पहुंचती है औरंग जेब अब औरंग जेब उसका प्लान क्या था उसका प्लान था जो हमने हमारे इतिहास की किताब में में पढ़ा है दारुल इसलाम की एक था दारुल इसलाम और एक था दारुल हर्ब तो उसके अनुसार जितने इस्लामिक स्टेट्स बनेंगे वो दारुल इस्लाम इस्लाम के अंडर जो रहेंगे शरिया लॉक के अंडर जो रहेंगे उसे कहा जाएगा दारुल इस्लाम और जो इसके बाहर है जो अभी तक हमारे Islamic State नहीं बने है इसलामी हुकूमत के अंडर नहीं है उसको उस समय उन्होंने अपने बल्बूते पर जिसको कहेंगे ना कि Son of the Soil वो जीते उन्होंने कितने 23 और 12 उनके 35 किले थे उस समय उसमें से 35 में से 23 किले उन्होंने दे तो आगे चल कर भी कई लोग ये आरोप लगाते हैं कई तो छोड़िये हमारे पहले प्रधान मंत्री भारत के उन्होंने आरोप क्या लगाया था कि लुटे रहे थे सूरत को लुटा है ना सूरत को लुटा इसलिए लुटे रहे थे शिवाजी was a plunderer ये आरोप लगाया गया उनके उपर परन्तु उसके विशे में शिवाजी महराज छोड़िये उस समय जो डच जो राजनेता थे उन्होंने शिवाजी महराज के विशे में कहा जो सूरत को उन्होंने लुटा वो लुट नहीं थी तो ये जो डच लोग थे ये शिवाजी महराज के साथ वारतलाब किये थे और इन्होंने शिवाजी महराज को पूछा था कि भई ये तुम जैसा राजा ये ऐसे लुटपाट कैसे किया सूरत में जाकर तो शिवाजी महराज ने किया शिवाजी महराज ने क्या कहा शिवाजी महराज ने इन डच मुख्या से कहा कि सूरत नुकसान भरपाई था क्या था लुट नहीं थी वो नुकसान भरपाई क्या नुकसान भरपाई तो शिवाजी महराज ने टर्म यूज किया कि मैंने बादशा के दाड़ी में आग लगाई कौन बादशा औरंग जेब तो एक बादशा उसकी दाड़ी उसको बहुत प्रिय होती है क्योंकि चिपकी होती है और वो वहीं से उगती है उसी के शरीज से उगई हुई है तो बत्प्रिय होती है उसको दाड़ी तो क्यों ये term यूज किया शिवाजी महाराज ने कि मैंने बादशा की दाड़ी में आग लगाई क्योंकि सबसे ज्यादा revenue पैसा बादशा को सूरत से मिलता था ये उसकी दाड़ी थी तो छत्रपति शिवाजी महाराज ने कहा कि शैस्त खान ने जो किया इतना नुकसान जो उसने मेरा किया जो उदर वो तीन साल साड़े तीन साल उसने जो नुकसान किया उस नुकसान की भरपाई मुझे करनी थी इसलिए सूरत क्या था नुक्सान भर पाई बाच्छा की दाड़ी में आग तो यहाँ पर क्या था? वाकणार नहीं कि वो जुके नहीं उन्होंने दिमाग लगा कर जो बोलते ना hit where it hurts वो उन्होंने किया और फिर हम सब जानते हैं कि हमारे इंडियन नेवी कि यदि कोई फादर हुए तो वो हुए चत्रपती शिवाजी बाहराज ये एक ऐसी उपलब्धी उनकी अब देखिए उस समय जो revenue generation वो किस प्रकार से होता था? लीगल ये बाकी जो मसलमान वो तो illegally loot part करते थे वो अलग तो शिवाजी महाराज तो उसमें जाने नहीं वाले थे तो legally आप आपकी सेना के लिए धन कहां से कैसे इखटा करोगे? तो तीन तरीके थे एक था agricultural tax दूसरा था road tax कि यदि 40-50 हजार जो auction है, cattle है, वो सब जार हैं आपके road से, तो road tax और तीसरा था merchant ships क्योंकि उस समें Portuguese आ गए थे तो ये जो पूर्तिगी थे, ये लोग क्या करते थे? कि ये लोग जितने भी इस area के conqueror area के spices थे बहुत famous spices थे, फिर एक था जिसको कहते हैं इंग्लिश में salt peter salt peter मत्ता potassium nitrite जो कि explosive gun powder में यूज होता है तो वो conquered area में बहुत उपलब्ध था तो merchant ship से उसको भेजना और उसके पूरी आमदनी और यदि कोई भी वो व्यापार करना चाहता था तो उस समय जो सिधी थे जो कि अफरीका से आई वे थे तो ये hand in glove थे, कौन? ये पूर्टगी और ये सिधी तो यदि कोई करना चाहता था ये merchant से कुछ business करना चाहता था merchant ship से तो फिर वो उनको कहते थे कि हमारा passport जब तक नहीं मिलेगा तुमको तुम नहीं कर सकते इसको export नहीं कर सकते तो यदि इन्होंने passport दिया है पूर्टगी उन्होंने passport दिया है तो वो सिधी जाके क्योंकि ये कौन थे? ये समंदरी लुटे रहे थे pirates जिनको बोलेंगे ये जाके लुट लेते थे तो शिवाजी महारा ने जब ये देखा कि भई इसमें इतना income generate हो सकता है तो उन्होंने अपनी नेवी बनाई उन्होंने merchant ships के साथ warships बनाई और ऐसे ये businessmen भी थे इतने excellent businessmen थे कि उस समय गोवा के प्रांत में जहांपर ये पूर्चिगी सब आये हुए थे उन्होंने कबजा कर रखा था तो वहाँ का जो नमक था वो बहुत ही उत्कृष्ट दरजे का नमक था तो वो जब ये आदिल शाही की ओर ये भेजते थे अपने नमक को तो इतना महंगा भेजते थे तो चतरपति शिवाजी महाराज ने ये notice कि कि ये सब कुछ गलत हो रहा है तो उन्होंने वहाँ से भी पैसा कैसे जनरेट किया तो उन्होंने टैक्स लगा दिया उदर तुम्हें इंट्री करना है तुमको नमक के साथ हेवी टैक्स दबल ट्रिपल टैक्स देना पड़ेगा और फिर शिवाजी महाराज ने अपना नमक वो उत्पादन करना शुरू किया तो इसको कहते हैं डबल वैमी उनके उपर तो वहाँ से अब देखिए हमने शूर गाता तो बहुत सुनी उनकी लेकिन ये सारे दिमाग लगाना उस समय कि कैसे आप इंकम जेनरेट करेंगे तो इसलिए उन्होंने जो नेवी या नौसेना का निर्माण किया वो उनके मर्चंट शिप्स को बचाने के लिए किया था उनका मेन उद्देश युद्ध करना नहीं था और आज भी ऐसा ही होता है कि जो मर्चंट शिप्स होते हैं उनको बचाने के लिए वार्शिप्स होते हैं तो ये सारी चीजें चल रही थी अब इनका विजन ये जानना बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इतने सारे जो इनके किसे हैं उन सब किसों का निचोड किया है कि इनका विजन किया था जैसे हमने कहा सबसे पहले रिगेन हिंदवी स्वराज अब देखिए इनसे पहले कृष्ण देव राए जो की दक्षण भारत में वो एक हिंदु समराठ थे तो आपने देखा होगा की दक्षण भारत में कृष्ण देव राए उन्होंने हिंदवी स्वराज के लिए बहुत से मंदिर बांदे ऐसे आलिशान मंदिर बादे परन तो शिवाजी महराज ने एक भी मंदिर नहीं मान दा उस परकार का आलिशान मंदिर क्योंकि शिवाजी महराज ने देखा कि मैं जिस इलाके में लड़ रहा हूँ हिंदवी स्वराज के लिए वो पूरा परवती इलाका है और इस परवती इलाके में ऐसे आलिशान मंदर मैं नहीं बांद सकता इसलिए शिवाजी महराज ने शरंडली तुकाराम महराज और रामदास्वामी जो किसके प्रचारक थे? हरिनाम के प्रचारक थे तो उन्होंने देखिए बहुत बुद्धिमत्ता से इनकी शरंडली ताकि हरिनाम के प्रचार के द्वारा ये हिंदू धर्म ये प्रस्थापित हो तो ये डिफ्रेंस था शिवाजी महराज और कृष्ण देव राय इन में तो इनका एक और विजन था ये जो जागिरदारी सिस्टम है ये जागिरदारी सिस्टम को मुझे बंद करना है और क्या है ये जागिरदारी सिस्टम कि अलग अलग जागिरदार अपनी अपनी सेना इखटा किये हुए और वो उनको तन्खा नहीं दे रहे हैं तो क्या कर रहे थे यह सैनिक यह जाके शत्रुपक्ष में जाके उनको लूटते थे अब देखिए defense में, army में जिसको कहते हैं chain of command आप किसी भी army general से पूछिए कि क्या बिना chain of command के आप को युद्ध जीत सकते हो chain of command अर्थात, जैसे कि कोई major है, फिर major general है, फिर brigadier है, फिर colonel है, lieutenant colonel है ऐसे फिर general है, major general, ऐसे जो chain of command है, उसके थूँ ही कोई किसी युद्ध को जीत सकता है तो ये chain of command का जो system है, हमारे army में हम देखते हैं और हर किसी army में देखते हैं इसकी शुरुवात, छत्रपती शिवाजी ने की तो कैसे की, army commander, उसको क्या नाम दिया, सर्नोबत फिर पंच हजारी, हजारी, फिर उसके बाद में जुमलेदार, हवलदार, ये सब chain of command उन्होंने शुरुवात इसकी की और फिर उसके साथ-साथ कि ये army मेरे direct मेरे अंडर होगी और मैं directly pay करूँगा मेरी army को उन्होंने ये जागिरदारी system abolish किया, फिर एक और system चल रहा था, वतंदारी system, तो ये वतंदारी system क्या है, इनको कहते थे भूमेपुत्र, तो पाटिल होते थे, तो पाटिल जो है, वो एक गाउं का वो पाटिल रहेगा, और कई गाउं का जो मालिक रहेगा, उसको कहेंग देश्मुक, तो ये यहां से tax लेगा, अपने पास थोड़ा tax लेगा, फिर बाद में देश्मुक को देगा, देश्मुक अपना tax रखेगा, फिर बाद में आगे वो जागिरदार को देगा, और ये सब चलता था, किसके आधार पर, वंश के आधार पर, hereditary, तो ये शिवा संदारी सिस्टम, ये अकबर और उस समय के जो बादश्या थे, वो भी बंद नहीं कर पाए थे, जो कि चतरपती, शिवाजी महराज ने इसको बंद किया, और फिर, slave trade, ये slave trade क्या था, जो कि ये सिद्धी और पुर्तगी इन्हों ने जो शुरू किया था, ये कुतुब शाही में 20,000 से ज्यादा सालाना हिजड़ों को भेजते थे, हिजड़े बना कर, फिर हिजड़ों को भेजते थे, slave trade के नाम पर, और सबसे ज्यादा पैसा इनको वहाँ से मिलता था, तो ये भी चतरपती शिवाजी महराज ने बंद किया, और maintaining high moral standards, कि उन्हों ने, जिसको कहेंगे कि ये फत्वा फर्मान जाहिर किया था, कि यदी मेरा सैनिक, शत्रु सैनिक के किसी परिवार उनके स्त्रियों के साथ, दुर्व्यवहर करता है, तो उसका दंड क्या देते थे, शिवराए, राइगर्ड कि लिए पर एक टक्मक टोक है, वहाँ से फेकना उसको नीचे है, sentence to death, respect for women, ये maintaining high moral standards, तो इसके connection में एक बहुत ही sweet किस्सा है, पता नहीं आप लोगों में से कितनों ने ये किस्सा सुना है, तो ये जो शक्स, इनका नाम लाइजी कोडी पटली, तो उस समय एक ऐसा किला था, जो की शिवाजी महराज ने 108 बार ट्राइ किया जितने का, और वो था जन्जीरा, और ये कहां पर है, अभी जो एरिया है, अलिबाग के पास मुरुड, उस एरिया में, और ये किला बना था, किसने बनाया था, जो सिद्धी अफरीका से आये थे, उन्होंने बनाया था, ग्यारा सो सदी में, और ये ऐसा किला था, इसकी जो दिवारे थी, वो इतनी उची थी, जैसे मालो चार मंजले, अभी किसी बिल्डिंग के चार स्टोरीज जो होते हैं, इतने तो केवल इस किले की दिवारे थी, तो इतनी बार प्रयास किया था, लेकिन, इसके उपर कवजा नहीं पास सके थे शिवराय, तो फिर इन्हों ने ये एक व्यक्ति को ढूंडा, जो कि उसी एरिया का, इसका नाम था, ये लाईजी कोडी पटिल, और जैसे शिवराय के विशे में कहा गया है कि वो पहाड़ी चुहे थे, कि पता ही नहीं चलता था, कहां से गए, कहां से निकले, तो उसी प्रकार से ये जो लाईजी कोडी पटिल, ये समुद्री चुहा था, तो समंदर के विशाय में, मतलब जिसको कहां से बैक ओफिस पाम, इसको सब कुछ पता था, तो इसे न्युक्त किया था, इसको क्या करना था, इसको केवल एकी कार्य करना था, कि इसे जाकर, ये जो जन्जीरा का किला है, इसके उपर सीडियां रखनी है जाकर, ताकि पीछे से, जो इनका सहिन्य बल आए, वो सीड़ी से चड़ कर, अंदर जाकर, फिर प्रहार करे, तो रात में जाकर, किले के उपर, और इतना उंचा खिला, जैसे मैंने कहा, चार मिंजला, इतने उंचे उसकी दिवारें, वहाँ पर सीडियां रखनी है, बस इतना ही क काम सीडिया रखकर, तुम निकल जाओ, तुमारा आगे कोई काम नहीं, तो लायजी कोडी पाटिल, उन्होंने रात में, और देखिए, ये सिद्धी जो थे, ये इतने कुरूर थे, कि यदि कोई इनका स्वयम का व्यक्ति भी गद्दार निकलता, तो उसको बोरी में से कुरूर सिद्धी से लोहा लेना, तो यहाँ पर ये लायजी कोडी पाटिल जाते हैं, और ये रात में सीडिया लगा देते हैं, अब हम आप होते, सीडिया लगा कर निकल लेते, भाई, मुझे इतने बताया गया था, लेकिन वो रुके, वो आपर रुके, क्योंकि उनको भी देखना था, क्या देखना था, कि इस किले के ओपर भगवा ध्वज देखना था, इसके लिए वो रुके थे, वो रुके, एक घंटा, दो घंटा, रात बीती जा रही है, यहाई नहीं, इनकी जो मोहिम थी, वो कैंसल हो गई, लेकिन उस समय समाचार कैसे दिया जाए, तो जब इनको पता चला कि अरे सूर्यदय होने वाला यह नहीं आ रहे हैं, तो शायद इनकी मोहिम कैंसल हो गई है, तो लायजी, कोडी, पाटिल गए, फिर से वो सीडिया उतारी उन्होंने, जो की जरुत नहीं थी, वो सीडियों को वापस निकालने की जरुत नहीं थी, उन्होंने वो सीडिया निकाली, और सुबह हुआ, तो जैसे पहले था, वैसे ही, किसी को कुछ पता नहीं चला कि रात में यहाँ पर क्या हुआ है, जब शिवराय, छत्रपती, शिवाजी महराज को यह पता चला, तो उन्होंने तुरंत, इस लायजी, कोडी, पाटिल को र वहाँ गाओं का रहने वाला, वो डर गया, मैंने कुछ गड़बड किया लगता है, कभी देखा नहीं है छत्रपती शिवाजी को, राइगड भी नहीं देखा है, सुना बहुत है, कि इतने बड़े छत्रपती है, महराज है, मुझे बुला है, तो डरते हुए वो गये, और वहाँ पर जाने के बाद, उनको एक विशेश कक्ष में रखा गया, जैसे होता ना, special guest house, विशेश guest house में रखा गया, और वहाँ पर उनका सत्कार हुआ उस guest house में, और फिर उनको पाँच लोग आकर briefing दिये, कि महराज के सामने कैसे पेश आना है, इतने simple, जैसे सुदामा जा रहे हैं, द्वार का अधीश से मिलने उस परकार से, तो महराज के सामने कैसे पेश आना है, briefing दिया गया, तो वो दिन आया, चतरपति शिवाजी महराज के सामने, चतरपति शिवाजी महराज इतने प्रसंद हुए, गुणगान करने लगे, तो जो इनके अंदर डर था, वो डर चला गया, तो बोले, अरे लेकिन मैंने तो कुछ किया ही नहीं, तो चतरपति शिवाजी महराज उन्होंने कहा, कि तुमने जो किया है, वो इतना सराहनिय है, यदि तुम वो सीड़िया छोड़ देते उदर, वो उतारते नहीं, तो क्या होता, सुबह, वो सिद्धी, वो सब देखते, और वो देखने से उनको पता चल जाता, कि यहाँ पर किसी ने प्रयास किया है, भेदने का, हमारी किले को भेदने का, तो उन्हें पता चल जाता कि यह एक तरीका है, और उस सीड़िया निकालने के वज़े से अब उनको कभी पता नहीं चलेगा, कि हमारी योजना क्या थी, तो तुमने बहुत बड़ा योगदान अपना दिया है हाला कि वहाँ पर कोई सफलता प्राप्त नहीं हुई थी कोई ऐसे बहुत ऐसा नहीं था कि प्रोजेक्ट वाइज उनको कुछ हासिल हुआ था वहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि कितनी बारीकी से क्या उनका moral standards था शिवरायन का तो उन्हों ने कहा क्योंकि इस प्रकार का योगदान सेवा तुमने मेरी की है तो मैं तुम्हें इनाम के तौर पर और उस समय क्या होता था कि इनाम के तौर पर वो पालकी देते थे और पालकी डोने वालों के साथ जैसे आज के भाशा में अगर कहें तो शोफर ड्रिवन कार तो पालकी भेट में तुम्हें मैं देना चाहता हूँ मतलब बहुत ये एक honorable जिसको कहेंगे कि gift प्राप्त हो है महराज से तब देखिए चतरपती शिवाजी महराज हैं उनके सारे सिनापती सैन्य मंत्रिगर्ण ये सब हैं वहाँ पर उपस्तित उनके दर्बार में और ये लाइजी कोडी पाटिल वो शिवाजी महराज से कहते हैं कि इसका क्या दूसाह से महराज गिफ्ट डे रहे हैं और ये क्वेशन कर रहा है gift के उपर तो उन्होंने कहा कि यह पालकी और ये पालकी के साथ यह पाल की डोने ये मेरे किस काम का तो Shiva जी महाराज ने पूचा मतलब अरे मैं तो समंदर में रहने वाला ये पाल की समंदर में किस काम की मेरी पॉइंट था तो Shiva जी महाराज वो हसने लगे और उन्होंने अपना हाथ अपने मात्य के उपर लगाया और बोला कि आरे मैंने कितनी बड़ी गलती की मैं जानना चाहिए था कि ये तो समंदर में रहने वाला व्यक्ति है तो चेंज किया शिवाजी महाराज ने फिर जहाज दिया गिफ्ट में लेकिन उन्होंने इसे कहा कि इसका नाम पालकी रखो तो जहाज गिफ्ट में दिया और नाम पालकी आज भी जो लाएजी कोडी पाटिल के जो वन्शज हैं अलीबाग के निकट उनके अभी तो बहुत जहाज बन गए हैं बड़े बड़े जहाज परन्तो आज भी वो उसका नाम क्या रखते हैं पालकी क्योंकि चतरपती शिवाजी महराज का गिफ्ट था इस लाएजी कोडी पाटिल को तो इसलिए जब स्वराज के हम बात करते हैं तो उस स्वराज के साथ एक और महतुपूर्ण शब्द हमें समझना आवश्चक है वो है सूराज तो स्वराज के बाद हमें उसे सूराज बनाना है जैसे जब प्लासी का युद हुआ था तो प्लासी के युद में एक अंग्रेश था रॉबर्ट क्लाइव तो रॉबर्ट क्लाइव वो उस समय बंगाल में कौन था बादशा सिराजुद दौला तो उसे परास्त किया था रॉबर्ट क्लाइव के पास किवल पाँच हजार सैने बल था और इस सिराजुद दौला के पास एक लाग सैने बल था फिर भी ये पराजित हुआ और पराजित होने के बाद रॉबर्ट लाइव उसी प्लासी के गाउंक्षित्र में जा रहा है अपने विज़ापता का को लेकर तो वो लिखता है रॉबर्ट लाइव कि मुझे आश्चिर इस बात का हुआ कि जिस प्रांत को मैंने जीता उस प्रांत के लोग वहाँ पर यदि एक व्यक्ती भी एक-एक पत्थर उठा के मुझे मारता ना तो मेरी पूरी सेना वहीं पर दोस्त हो जाते लेकिन किसी ने रॉबर्ट लाइव के उपर कोई प्रहार नहीं किया बलकि धन्यवाद दिया क्यों क्योंकि वो इतने परेशान हो गए थे किस से सिराजुद दौला से अर्थात कि स्वराज यदि हमें मिल भी जाए परन्तु वो सूराज नहीं है तो वो गले का भंदा बन जाता है जैसे वो कश्मीर फाइल्स मूवी के अंदर एक बहुत अच्छा डायलोग था वो जो कम्यूनिस्ट टीचर थी उसने जो डायलोग कहा था कि सत्ता हुनकी होगी परन्तु सिस्टम हमारा है यह बहुत ही पाउरफुल स्टेट्मेंट है ये इसलिए जब रावन का वद किया था भगवान ने उसके बाद विभीषण को कहा कि केवल सत्ता का स्तानांतरन हुआ है सिस्टम अभी तक रावन का है तो यदि तुम्हें लंका को अयोध्या में परनित करना है तो रावन के सिस्टम मदलने होंगे तो इसलिए टेक होम मेसेज यह आप ध्यान से इन चार लाइनों को पढ़िएगा और फिर मैं इसका अनुवाद भी करता हूँ कि शिवाजी महराज ने जो अथक प्रयास किये हैं हमें स्वराज और सूराज देते हुए तो अब हमारा उत्तरदाइत्व क्या है यह टेक होम मेसेज हाड टाइम्स बिल्ट हाड में हाड में ब्रिंग सॉफ टाइम्स सॉफ टाइम्स मेक सॉफ टमें सॉफ टमें ब्रिंग हाड टाइम्स समझ गया कि जब परिस्तितियां मुश्किल होती है तो मुश्किल परिस्थितियों में सशक्त आदमी बनते हैं जैसे कि छतरपती शिवाजी के समय जो चुनौतियां हमने देखी वो चुनौतियों ने उनको सशक्त बनाया hard times make hard men और ऐचे जो सशक्त होते हैं जब वो आते हैं तो उनके आने के वज़ाए से फिर परंदू जब जीवन आसान हो जाता है तो फिर हम भी वो जो जागिरदार, सुबेदार थे खाट के उपर से पड़े-पड़े इदर उदर जा रहे हैं वैसे बन जाते हैं soft times और फिर होता क्या है ये जो श्रिंकला है hard times तो एक British, English जिसका नाम था James Douglas तो ये James Douglas ये राइगर्ड विजिट करता है और इसने इस James Douglas ने राइगर्ड फोर्ड अब ये मैं आपको बता रहा हूँ चतरपती शिवाजी महराज के गुजर जाने के बाद जब अभी शंभाजी राजे वो चतरपती बन गए है तो एक टर्म था उस समय उसको कहते थे श्री शिल्लक श्री शिल्लक मतलब कि चतरपती शिवाजी महराज ने जिसको कहेंगे कि धरोवर के रूप में वो क्या छोड़ कर गए तो ये James Douglas research करता है और ये कहता है कि मैंने आज दिन तक ऐसा राजा ऐसा समराठ नहीं देखा जिसका इतना दूरदर्शी विजन था फार साइटिडनेस कि जैसे हमने कहा कि उन्होंने 23 के लिए दिये समझाते में कि पुरंदर पीस ट्रिटी में 23 के लिए दिये लेकिन वो जो आगरा से वो एसके होकर वापस आए उसके बाद उन्होंने 360 के लिए जीते फिर से चिवाजी महाराज ने वो तेज तो छोड़ दीजिए 360 के लिए ये कैसे पता है जब आप चेस खेल रहे हो तो बहुत ही जो प्रवीन चेस प्लेयर है वो प्यादे को एनिमी स्क्वेर के एंड तक ले जाता है और वजीर को जिन्दा करता है ये किया च्छतरबती शिवाजी महाराज ने कि अपने प्यादे को एनिमी स्क्वेर तक एंड तक ले जाकर अपने वजीर को जिन्दा किया 23 किले दिये लेकिन 360 जाने से पहले जीते तो ये James Douglas लिखता है कि शीवराय उन्होंने क्या किया उनका विजन देखिए 360 किले और सेन्यबल कितना 2,00,00 2,00,00 सेन्यबल छोड़ कर गए और आप विश्वास नहीं करेंगे उन्होंने धनराशी कितनी छोड़ी उस समय 9 क्रोर 9 कोटी धनराशी छोड़ी और इतना है नहीं उसके साथ अस्त्र, शस्त्र, वस्त्र, किराना, मुल्यवान, धातू ये सब राइगड किले में वो छोड़ कर गए आगे इसलिए उनकी लेगेसी क्या है शिवराई की लेगेसी ये है जो कि किसी राजा ने हासिल नहीं की थी कि उनके गुजर जाने के बाद 27 साल तक उनके इंस्पिरेशन से उनके अन्युआई लड़ते रहे लड़ते रहे लड़ते रहे और ये औरंग जे दाड़ी पोश आतंकवादी ये अपने जीवन मरते समय रिग्रेट करता रहा कि मैंने शिवाजी को आगरा में मारा नहीं और इसने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया लेकिन ये कभी वहाँ पर काबिज नहीं हो पाया और वो क्यों क्योंकि शिवाजी महराज स्वयम जीते जी और जाने के बाद उन्होंने जो लेगेसी छोड़ी उनके बाद उसका ये परिणाम था सूर्य दाराएं जर उधर दे गस्ते तर आखाशा सा रंगर समदला नस्ता जर छत्रबती शिवाजी राजे जरमले नस्ते तर हिंदू धरमाजा खड़ा अर्फ़ अमाला समदला नस्ता हम शेर हैं हम शेर हैं और शेरों की तरह हसते हैं क्योंकि हमारे रजय में चत्रबती शिवाजी महराज बसते हैं क्योंकि नस्ते हैं क्योंकि iquårते हैं यार्फ़ जिना करें